अल्पसंख्यक मान्यता प्राप्त शालाओं को सरकार की तरफ से पर्याप्त अनुदान मिलता है। इसके बावजूद ऐसे स्कूलों में अल्पसंख्यक के समाज के विद्यार्थियों को ही नियम अनुसार प्रवेश नहीं दिया जा रहा है, जबकि दलालों के माध्यम से प्रवेश देने के लिए मोटी रकम लेकर एडमिशन देने का गोरख धंधा चल रहा है। राज्य अल्पसंख्यक आयोग के पास इस तरह की अनेक शिकायतें हैं। महाराष्ट्र राज्य अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष प्यारे खान ने गुरुवार को nagpur विभागीय शिक्षा उप संचालक उल्लास नरड़ के साथ समीक्षा बैठक में यह दावा किया।
बैठक में nagpur सहित चंद्रपुर, भंडारा, गोंदिया और वर्धा जिले के सभी शिक्षण अधिकारी भी मौजूद थे। बैठक में आयोग के अध्यक्ष प्यारे खान ने अल्पसंख्यक शालाओं के शैक्षणिक स्तर और सुविधाओं पर चर्चा की। उन्होंने कहा कि आयोग के पास कई शालाओं के मनमानी के एविडेंस है, जहां केवल सरकार से अनुदान देने के लिए बच्चों को आगे रखकर फोटो खिंचवाने का काम चल रहा है, लेकिन स्कूल में सुविधाओं पर कोई खर्च नहीं हो रहा है। प्यारे खान ने यह भी दावा किया कि कई शालाओं में पैसा वसूलने के लिए पुराने शिक्षकों को वॉलंटियर रिटायरमेंट के लिए मजबूर किया जा रहा है, ताकि उनकी जगह नई भर्ती करके वसूली की जा सके। खान ने कहा कि कई अल्पसंख्यक के शालाओं में प्रबंधकों और शिक्षकों ने अपने घर तक बना लिए हैं, जब बच्चों को पढ़ाना था वह रह रहे हैं। उन्होंने कहा कि एक स्कूल की शिकायत ऐसी है कि वहां का प्रिंसिपल हर टीचर से महीनेवार तीन हजार रूपए लेता है। कई शालाओं में नए भर्ती हुए शिक्षकों से किस्तों की वसूली की जा रही है। ये सब जानकारी में है और उनके खिलाफ आयोग के पास एविडेंस भी है। ऐसी शालाओं की शिकायत इसलिए नहीं हो पाती है क्योंकि विभाग अपना काम जिम्मेदारी से नहीं करता है, लेकिन अब ऐसा नहीं चलेगा। प्यारे खान ने विभागीय शिक्षा उप संचालक को निर्देश दिए कि इस तरह से आर्थिक धांधली कर रही अल्पसंख्यक के शालाओं के खिलाफ सख्ती से कार्रवाई की जाए और दोषी पाए जाने पर इन अल्पसंख्यक के शालाओं का रजिस्ट्रेशन रद्द करके एफआईआर दर्ज करवाए। उन्होंने ये भी कहा कि स्कूलों की इस तरह की गतिविधि को रोकने के लिए आयोग जल्द ही एंटी करप्शन ब्यूरो को भी पत्र लिखेगा। आयोग के अध्यक्ष ने सात सौ अल्पसंख्यक के शालाओं की ऑडिट रिपोर्ट भी विभाग से मांगी है। साथ ही उन शिक्षकों की रिपोर्ट भी मांगी है जिन्होंने सेवानिवृत्ति से पहले ही वॉलंटियर रिटायरमेंट ले लिया। साथ ही ये भी रिपोर्ट मांगी है कि ऐसी कितनी शाला है जिन्हें अल्पसंख्यक के विद्यार्थी नहीं मिले और आवेदन की संख्या व इसकी पूर्ण जानकारी हो। ऐसे शालाओं के तीन साल की ऑडिट रिपोर्ट भी उपलब्ध कराए। उप संचालक ने सभी शिक्षा अधिकारियों को इस पर निर्देश दिए हैं। प्यारे खान ने कहा कि शिक्षा का स्तर बढ़ेगा तो ही अल्पसंख्यकों का आर्थिक व सामाजिक विकास हो पाएगा। इसके लिए शैक्षणिक संस्थानों में बदलाव व सुधार लाना होगा। उन्होंने ये भी कहा कि अल्पसंख्यक के सभी शालाओं में सीसीटीवी हो, बायोमेट्रिक मशीन लगाए, क्योंकि मोटा वेतन लेकर भी शिक्षक गायब रहते हैं। अंजुमन की जांच होगी। अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष प्यारे खान ने बैठक में nagpur की अल्पसंख्यक मान्यता प्राप्त अंजुमन कॉलेज में डेढ़ वर्ष से शिक्षकों को सैलरी नहीं दिए जाने पर और संस्थान के अधिकृत खाते से सात करोड़ रुपए दूसरे अन्य खाते में ट्रांसफर किए जाने का दावा करते हुए शिक्षा उप संचालक ने इसके लिए शिक्षा अधिकारी को बैठक में जांच करवाने के निर्देश दिए। आयोग के अध्यक्ष ने समीक्षा बैठक में चिंता व्यक्त करते हुए कहा कि अल्पसंख्यक के शालाओं में पढ़ने वाले विद्यार्थी भी बड़ी निजी शालाओं की तरह विकसित होनी चाहिए। इसके लिए सरकार स्कूलों को भारी अनुदान देती है।
उन्होंने उप संचालक को निर्देश दिए कि उर्दू माध्यमिक शालाओं में एक पीरियड ही उर्दू का हो, बाकी विषय अंग्रेजी में पढ़ाए जाए, इसके लिए पहल करें। आयोग सरकार से इस पर चर्चा करेगा। प्रावधान के लिए शिक्षा मंत्री को पत्र लिखेंगे। अल्पसंख्यक के शालाओं में आरक्षित सीट सहित सारी जानकारी सार्वजनिक करें। अल्पसंख्यक के आयोग के अध्यक्ष प्यारे खान ने विभागीय शिक्षा उप संचालक उल्लास नरट को निर्देश दिए कि सभी अल्पसंख्यक के शालाओं की जानकारी अखबार में विज्ञापन देकर सार्वजनिक करें। लोगों को पता होना चाहिए कि किस स्कूल में अल्पसंख्यकों के लिए कितनी सीट आरक्षित है। शुल्क सहित सुविधाएं आदि की जानकारी होनी चाहिए। INBCN NEWS के लिए अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।